नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम good morning india. उम्मीद करती हूं आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, कोरोना से पूरे प्रिकॉशन ले रहे होंगे, मास्क लगा रहे होंगे, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कर रहे होंगे, क्योंकि देखिए तमाम राज्यों में अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हो गई है, तो ऐसे में सावधानी अभी भी बरतनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि कोरोना के मामले कम हुए हैं, कोरोना खत्म नहीं हुआ है, इसीलिए पूरी सावधानी बरतें, अपना ख्याल रखें, अपने परिवार का ख्याल रखें, तभी कोरोना से हम जीत पाएंगे। तो चलिए इसी के साथ शुरुआत कर लेते हैं GOOD MORNING INDIA में खबरों के साथ। मुंबई में आज भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने मुंबई के लिए रेड अलर्ट जारी किया है। बता दें डिजास्टर मैनेजमेंट और एनडीआरएफ की टीम भी अलर्ट मोड पर है। आज दोपहर करीब सवा बारह बजे मुंबई में चार दशमलव दो छह मीटर की हाई टाइड आने के पूरे आसार हैं। मुंबई में कल सुबह से ही लगातार बारिश हो रही है। पहली बारिश में ही मुंबई में बीएमसी के दावों की पोल खुल गई है और कई इलाकों में जल जमाव से जनजीवन भी पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो गया है। कई लोगों के घरों में पानी भर गया है तो लोगों के फ्रिज, कुर्सी, मेज और सारा सामान डूब गया है। वहीं मीठी नदी मानसून की पहली बारिश में ही उफान पर आ गई है। नतीजे के तौर पर अलग आसपास बने घरों के ग्राउंड फ्लोर पूरी तरह से डूब गए हैं, लोग बेघर हो गए हैं। बारिश ने सड़कों को नदी बना दिया है। सड़कों से पानी निकालने के लिए इंतजाम एक बार फिर से नाकाम साबित हुए हैं। वहीं कई इलाके प्रभावित हुए हैं। बता दें अंधेरी सबसे लबालब भरा हुआ है। किंग सर्कल और माटुंगा में पानी ज्यादा भरा हुआ है। नतीजा ये हुआ कि दोपहिया गाड़ियां वाले पैदल ही चलने को मजबूर हैं। कई लोग खराब गाड़ियां खींचते हुए भी नजर आए। वहीं दूसरी खबर भी महाराष्ट्र से ही है, जहां मुंबई में बुधवार को पूरे दिन बारिश हुई। उसके बाद मालवानी इलाके में एक चार मंजिला इमारत रात करीब ग्यारह बजकर दस बजे ढहकर दूसरी इमारत पर गिर गई। हादसे के बाद मलबे से 18 लोग निकाले गए थे। इनमें से 11 लोगों की जान जा चुकी है, बाकी सात घायलों का अभी इलाज चल रहा है। बता दें हादसे के वक्त इमारत में तीन परिवार रह रहे थे, इनमें कुछ बच्चे भी शामिल हैं। घटना के बाद फायर ब्रिगेड और बीएमसी की टीम घटनास्थल पर पहुंची थी और राहत का काम भी शुरू किया। घनी आबादी होने के चलते घटनास्थल तक पहुंचने का रास्ता संकरा है, ऐसे में रेस्क्यू में दिक्कत हो रही है। रास्ता संकरा होने की वजह से एम्बुलेंस, दमकल और जेसीबी को भी मौके पर पहुंचने में दिक्कत हुई थी। बता दें बीएमसी ने कहा है कि आसपास की तीन इमारतें खतरनाक स्थिति में हैं, उन्हें भी खाली करा लिया गया है। जोन ग्यारह के डीसीपी विशाल ठाकुर ने बताया कि हमारी टीम रात भर से रेस्क्यू में जुटी हुई है। अभी भी मलबे में कुछ लोग फंसे हो सकते हैं। एक चश्मदीद के मुताबिक उन्होंने बताया कि हमारे फोन करने के तुरंत बाद फायर ब्रिगेड की टीम पहुंची और रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया।
एलोपैथी के इलाज पर टिप्पणी करने के बाद विवादों में घिरे योग गुरु बाबा रामदेव भी अब कोरोना वायरस की वैक्सीन लगवाएंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 21 जून से देश के हर राज्य में 18 साल से ऊपर की उम्र के सभी लोगों के लिए मुफ्त वैक्सीन मुहैया कराने का ऐलान किया था। इसको लेकर बाबा रामदेव ने सभी को टीका लगवाने की अपील की है और कहा है कि मैं भी जल्द ही वैक्सीन लगवाऊंगा। बाबा रामदेव ने लोगों से कहा कि वो योग और आयुर्वेद का अभ्यास करें। योग बीमारियों के खिलाफ एक ढाल के रूप में काम करता है और कोरोना से होने वाली जटिलताओं से बचाता है। ड्रग माफियाओं पर टिप्पणी करते हुए बाबा रामदेव ने कहा कि हमारी किसी संगठन के साथ दुश्मनी नहीं है और सभी अच्छे डॉक्टर इस धरती पर भगवान द्वारा भेजे गए दूत हैं। वो इस ग्रह के लिए एक उपहार हैं। हमारी लड़ाई देश के डॉक्टरों से नहीं है। जो डॉक्टर हमारा विरोध कर रहे हैं वो किसी संस्था के जरिए नहीं कर रहे हैं। वरिष्ठ अभिनेता दिलीप कुमार की तबीयत में सुधार हो रहा है और उन्हें जल्द ही अस्पताल से छुट्टी मिलने की पूरी संभावना है। बता दें, दिलीप कुमार को सांस लेने में दिक्कत होने पर रविवार को उपनगरीय खार के हिंदुजा अस्पताल में भर्ती कराया गया था। ये गैर कोविड अस्पताल है। पारिवारिक मित्र फैसल फारूकी ने कहा कि उनके गुरुवार यानी आज घर लौटने की पूरी उम्मीद है। जांच से पता लगा था कि उनके फेफड़ों के बाहर तरल पदार्थ एकत्रित हो गया था। डॉक्टरों में ने उस तरल पदार्थ को निकाल दिया है। फारूकी ने Twitter पर पोस्ट किया कि आपकी प्रार्थनाओं के लिए धन्यवाद। मैंने व्यक्तिगत रूप से डॉक्टर जलील पारकर और डॉक्टर नितिन गोखले से बातचीत की थी। उन्हें उम्मीद है कि जल्द ही उन्हें छुट्टी दे दी जाएगी। तो GOOD MORNING INDIA में आज खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए News World India.